अस्सलाम वालेकुम, मैं doctor Shahid Raza, assistant professor, university of education Lahore, आपको वेलकम कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो है लर्निंग के हवाले से। हम बहुत कुछ सीखते हैं, लर्न करते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन जल्दी भूल जाते हैं। ऐसा क्यों होता है और किस तरीके से हम अपनी लर्निंग को और अपने मेमोरी सिस्टम को बेहतर बना सकते हैं और चीज़ें बहुत देर तक हम याद रख सकते हैं, आज की इस वीडियो में इसके ऊपर बात करने वाले हैं। जर्मन साइकोलॉजिस्ट हैं, इनका नाम है हरमन एबनहॉस। इन्होंने 1885 में एक मैथमेटिकल फार्मूला पेश किया और बताया कि इंसान जितनी चीज़ें भी याद करता है, हम जो कुछ देखते हैं, पढ़ते हैं, वो हम भूल जाते हैं। वक्त के साथ साथ डिक्लाइन आ जाता है और फॉरगेटिंग की तरफ हम चल पड़ते हैं। इसको किस तरीके से हमने बेहतर बनाना है, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। और बाद में कुछ स्टडीज़ में रिसर्चर्स ने यह साबित किया कि अप्रॉक्सीमेटली 50% इंफॉर्मेशन जो है हम पढ़ने के बाद एक घंटे के अंदर भूल जाते हैं। और इसी तरीके से ये वैल्यू जो है, ये रेशो जो है इंक्रीज़ होती चली जाती है और तकरीबन 24 घंटे में हम 70% इंफॉर्मेशन जो है वो भूल चुके होते हैं। इसको किस तरीके से रिटेन करना है, अपने मेमोरी सिस्टम को कैसे बेहतर बनाना है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, ताकि हमारी लर्निंग भी बेहतर हो और चीज़ें हमारी मेमोरी में बेहतर तौर पर स्टोर हो सकें। तो कुछ स्टेप्स मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ जो यकीनन आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने के साथ साथ आपके लिए बहुत यूज़फुल हो सकते हैं। नंबर वन, रिवाइज़। आप जानते हैं कि हमारे बुज़ुर्ग जो है, हमारे बड़े जो है और टीचर्स हमेशा हमें कहते हैं कि रिवाइज़, रिवाइज़, रिवाइज़। इसके पीछे साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट है कि जितना हम रिवाइज़ करते हैं, जितना हम रिवीजन करते हैं, जो कुछ हम पढ़ते हैं बार बार दोहराते हैं, यानी प्रैक्टिस करते हैं और मश्क करते हैं, तो उससे चीज़ें ज़्यादा क्लैरिटी के साथ हमारी मेमोरी सिस्टम में बैठ जाती हैं, स्टोर हो जाती हैं और जो फॉरगेटिंग है, जो फरामोशी है, वो कम होती है और चीज़ें हम ज़्यादा देर तक जो है उसको रिमेंबर करते हैं और याद रख पाते हैं। तो पहली बात यह है रिवाइज़ करना। तो जितना हम प्रैक्टिस करेंगे, जितना रिवाइज़ करेंगे, उतनी ज़्यादा लर्निंग हमारी बेहतर हो सकती है। एक्टिव recall, इसमें आप बहुत सारी चीज़ें कर रहे होते हैं एट ए टाइम, एक ही वक्त में, यानी आप पढ़ रहे हैं, उसके बाद आप टीच कर रहे हैं, उसके बाद आप लिख भी रहे हैं साथ, और फ्लैश कार्ड के ऊपर लिख के आप बार बार उसको देख रहे हैं। इससे होता क्या है कि आपके मेमोरी में चीज़ें ज़्यादा देर तक बैठ जाती हैं और फिर आप बाद में रिट्रीव करते हैं तो जल्दी चीज़ें आपको याद आ जाती हैं। आप एक पढ़ रहे हैं और उसके साथ साथ आप टीच कर रहे हैं, यानी पढ़ा हुआ किसी और को सुनाइए।
अपने आप को सुनाइए, अगर कोई नहीं मिल रहा तो अपने आप को सुनाते जाइए और फिर आप लिखना शुरू कर दें, नोट्स बनाना शुरू कर दें, मेन पॉइंट्स को लिखना शुरू कर दें और इसके साथ साथ फ्लैश कार्ड बना लें। जैसे ताश के पत्ते होते हैं, एक कागज़ लें, उसके छोटे छोटे पीसेस काट लें, टुकड़े बना लें और उसके ऊपर अहम अहम पॉइंट्स जो है उसको तहरीर कर लें, लिख लें और फिर उसको बार बार वक्फे से उसको देखते जाएं, रिवाइज करते जाएं। तो इसे कहा जाता है एक्टिव रिकॉल प्रोसेस। इससे भी आप बहुत सारी चीज़ें देर तक जो है वो अपने मेमोरी सिस्टम में महफूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इज़ कि आपने रट्टा नहीं लगाना। Don't memorize, don't remember things. Instead आपने क्या करना है कि आपने उसके ऊपर गौर व फिक्र करना है, चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। डिफरेंट चीज़ें हैं, डिफरेंट कंसेप्ट्स हैं, उनको अंडरस्टैंड करें, डीपली जाके उनके बारे में गौर व फिक्र करें, सोचें, समझें, अपने जहन में लेके आएँ, अंडरस्टैंडिंग लेवल जो है उसमें इजाफा करते चले जाएं। जितना आप अंडरस्टैंड करना शुरू करेंगे चीज़ों को तो आपकी मेमोरी में वो चीज़ें देर तक याद रहेंगी, भूलेंगी नहीं। रट्टा लगाने से क्या होगा कि थोड़ी देर के लिए जब तक आपने रट्टा लगाया है वो चीज़ें आपको मेमोराइज़ हो जाएंगी, लेकिन उसके बाद थोड़ा सा गैप आएगा, वक्फा आएगा और आपकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो वो चीज़ें स्लिप हो जाएंगी। तो इंस्टेड ऑफ मेमोराइजिंग और remembering, you have to focus on understanding the things. Then comes chunking technique. What is chunking technique? कि आप टुकड़ों में तकसीम कर देते हैं। इसके लिए एक पोमोडोरो टेक्निक इस्तेमाल होती है जिसमें आप आधे आधे घंटे के सेशन करते हैं, जिसमें 25 मिनट आप किसी चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, 5 मिनट का वक्फा देते हैं। उसके बाद फिर आधे घंटे का सेशन होता है जिसमें आप 25 मिनट जो है उसको पढ़ते हैं, समझते हैं और दोबारा 5 मिनट का वक्फा करते हैं। इसी तरीके से डिफरेंट सेशन आप करते हैं और ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि अगर आप इस तरीके से याद करते हैं तो चीज़ें बहुत देर तक आपकी मेमोरी में रह जाती हैं और आपका फॉरगेटिंग का जो प्रोसेस है वो कम हो जाता है और स्लो हो जाता है। यानी ज़्यादा देर तक आप इंफॉर्मेशन को रिटेन कर सकते हैं और फिर बाद में रिट्रीव करके उसको यूज़ में ला सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे एक और टेक्निक की, उसे कहते हैं निमोनिक्स। इसमें क्या है कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपके पास होती है और आप याद नहीं कर पा रहे होते, कंफ्यूज होते हैं, इसको कैसे याद किया जाए। मसलन ये सोलर सिस्टम के 9 प्लैनेट्स हैं, इनके नाम आप याद नहीं कर पा रहे होते। मरकरी है, वीनस है, अर्थ है और इसी तरीके से मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है और नेपच्यून है और प्लूटो है। इसको कैसे याद किया जाए? This is a big question. यहीं पे आप परेशान होकर रह जाते हैं। इसका भी एक तरीका है। इसका तरीका यह है कि यहाँ ट्रिक आपने इस्तेमाल करना है, यानी फर्स्ट वर्ड ले लेना है, पहला पहला लफ्ज़ लेके एब्रीविएशन बना लेनी, या आपने एक ज़बरदस्त सा जुमला सेंटेंस तैयार कर लेना है। अब ये जो जुमला है, ये जो सेंटेंस है, ये जैसे ही आपके माइंड में आएगा तो चीज़ें आपको याद आ जाएंगी। जैसे एक एग्जांपल मैं देता हूँ, इससे आप ये कभी भी नहीं भूलेंगे। इसका फर्स्ट वर्ड लेते हैं हम और मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। आप इस टेक्निक को इस्तेमाल करके ये 9 प्लैनेट्स ऑफ सोलर सिस्टम हमेशा याद रख पाएंगे।
और वो सेंटेंस है my very educated mother just showed us nine planets. अब देखिए इसका फर्स्ट वर्ड अगर उठाएं और उसके ऊपर गौर करें तो जितने ये नाइन प्लैनेट्स हैं इनका फर्स्ट वर्ड से ये स्टार्ट हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप कभी भी नहीं भूलते। ये ट्रिक्स भी आप यूज़ कर सकते हैं और इन्हें कहा जाता है नेमोनिक टेक्निक। इसके बाद हम बात करते हैं बहुत ही ज़बरदस्त एक टेक्निक जिसके ऊपर हमने focus करना है और वो है विजुअलाइज। हमने जो चीज़ याद करनी है, जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ रही है, जो हमें पढ़ाया जा रहा है, बताया जा रहा है या हम खुद पढ़ रहे हैं, तो उसको विजुअलाइज करने की तरफ जाइए। विजुअलाइज मीन्स आप आंखें बंद करके और उसको तख़य्युल में लेके आना है, आपने ख्यालात के अंदर उसको लेके आना है, उसको आपने समझना है, अंडरस्टैंडिंग हासिल करनी है, विजुअलाइज करना है। जैसे आप विजुअलाइज करेंगे उस चीज़ को तो वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा देर तक आपकी मेमोरी में रहेगी और भूलेगी नहीं, फॉरगेटिंग का अमल कम हो जाएगा, चीज़ें ज़्यादा देर तक आप याद रख पाएंगे। तो विजुअलाइजेशन जो है वो बहुत ही ज़रूरी है आपकी लर्निंग को एनहांस करने के लिए। अगला पॉइंट हमारा नींद से रिलेटेड है, स्लीप। अगर हम सही तरह से सो नहीं पा रहे, छः से आठ घंटे की नींद हम नहीं कर रहे, तो इससे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं। और उसमें एक ये है कि जो इन्फॉर्मेशन हम पढ़ रहे होते हैं या हमें बताई जा रही होती है वो हम अपने मेमोरी में उसको रिटेन नहीं कर पाते और वो जल्दी भूल जाते हैं, हम फॉरगेटिंग ज़्यादा जल्दी हो जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप चीज़ों को ज़्यादा देर तक महफूज कर पाएँ और बाद में भी आप उसको बेहतर रिट्रीव कर पाएँ, तो प्रॉपर नींद और स्लीप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। छः से आठ घंटे की नींद तो ज़रूरी है ही, लेकिन इसके साथ साथ दिन में आप अगर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं तो जैसे ही आप थकते हैं तो उसमें एक टेक्निक आप यूज़ कर सकते हैं जिसको कहते हैं पावर नैप, यानी दस से पंद्रह मिनट के लिए आप सो जाएं। आप मोबाइल पे अलार्म सेट कर लें पंद्रह मिनट का, आप नींद लें थोड़ी, उसके बाद आप उठेंगे, जागेंगे और फिर काम स्टार्ट कर दें। शुरू में तो आपको शायद ये आ, जो सिलसिला है ये आपको अजीब लगेगा, लेकिन with the passage of time आपकी फ्रेशनेस ज़्यादा हो जाएगी, एनर्जेटिक फील करेंगे, आप ज़्यादा बेहतर तौर पे मज़ीद काम कर पाएंगे। तो ये स्लीप, नींद भी बड़ी ज़रूरी है आपके मेमोरी में चीज़ों को रिटेन करने के लिए। तो प्रॉपर नींद लीजिए, लर्निंग ज़बरदस्त होगी और चीज़ों को महफूज करते चले जाइए। Use as many senses as possible. हमारे पांच सेंसेस हैं, इनको हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं चीज़ों को देखने, अंडरस्टैंड करने और याद रखने के लिए। आप अगर एक सेंस से इस्तेमाल करते हैं चीज़ों को अंडरस्टैंड करने के लिए तो वो चीज़ आपकी मेमोरी में इतने ज़्यादा बेहतर तौर पे नहीं रह सकती। अगर आप एक से ज़्यादा सेंसेस को यूज़ करते हैं तो उससे ज़्यादा चांस है कि आपके पास इंफॉर्मेशन जो आई है वो ज़्यादा देर तक, प्रोलॉन्ग टाइम तक आप उसको याद रख पाते हैं। जैसे आप किताब पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, देखने की सेंस इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके साथ साथ आप उसको बोल के सुना रहे हैं, तो आप बोलने की सेंस भी यूज़ कर रहे हैं। फिर वो जो बोल के सुना रहे हैं तो वो आप सुन भी रहे हैं अपने कानों से। तो इस तरह से जितनी सेंसेस को ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना चांस है कि वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा देर तक आपके मेमोरी का पार्ट बन जाएगी और फिर ज़्यादा देर तक आप उसको महफूज रख पाएंगे, बाद में जब भी ज़रूरत होगी तो उसको इस्तेमाल कर पाएंगे। इस टेक्निक को इस्तेमाल करके देखिए, जितने सेंसेस को ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं उतना ज़्यादा आप मेमोरी में चीज़ों को महफूज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो का आखिरी पॉइंट है जी प्रॉपर लर्निंग स्टाइल। हर फर्द का अपना एक लर्निंग स्टाइल होता है। देखिए, कोई सुन के सीख रहा होता है, कोई लिख के सीख रहा होता है, कोई बोल के सीख रहा होता है। तो आपने focus करना है, तलाश करना है कि आपका अपना लर्निंग स्टाइल क्या है। अगर आप इसको तलाश कर लेते हैं और उसके अकॉर्डिंगली ज़्यादा टाइम देते हैं और focus करते हैं अपने लर्निंग स्टाइल पे, तो उससे ज़्यादा देर तक चीज़ें आप याद रख सकते हैं, रिटेन कर सकते हैं, अपने मेमोरी का पार्ट बना सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो और ये पॉइंट्स बहुत अच्छे लगे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह किसी और टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।